बिहार की एक ऐसी खूंखार महिला जिस महिला पर बनी एक शानदार फ़िल्म। एक पोस्टर हमारे स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा जो आप लोग अपने मोबाइल पे देख रहे होंगे। ये पोस्टर है बैंडिट शकुंतला। ये एक ऐसी महिला जिस महिला के साथ ना जाने कितनी बार बलात्कार हुआ और बलात्कार करने वाला कोई और नहीं, हमने स्टोरी पढ़ा तो पता चला उनके रिश्तेदार और उनके ग्रामीण। अब सोचिए कि इस महिला को जब न्याय नहीं मिला तो ये महिला खुद हाथों में हथियार उठा ली। अब सोचेंगे ये कौन बिहार की महिला है जिस पे बनी फ़िल्म है जिसका नाम बैंडिट शकुंतला रखा गया है। नमस्कार, मेरा नाम कैफी है, आप लोग Bihar Wale Kaifi पर मुझे देख रहे हैं। बिहार के मधुबनी ज़िले की रहने वाली एक शकुंतला महतो है, जिस शकुंतला महतो के साथ जो हुआ वो इस फ़िल्म में शकुंतला महतो खुद बता दी है। जरा इस ट्रेलर लॉन्च होने के बाद जो हमने देखा वो सोचा कि आपको भी दिखा दूँ। जरा सा ट्रेलर का कुछ दृश्य को देखिएगा।
यहाँ पे कोई भी अयासी के वास्ते बंदूक नहीं उठाया। किसी की बीवी गई तो किसी की ज़मीन, किसी की बेटी के साथ नाइंसाफी हुआ, रेप हुआ उसका, इंसाफ के वास्ते उठाया है।
कितना सच्चाई आप ट्रेलर को देखें,
चल मेरे साथ उन बीहड़ों में और ले बदला उन मादर चौदों से जिन्होंने तेरे साथ बदफेली की है।
मतलब आप लोग देख लिए होंगे ये बिहार की महिला थी और ये फ़िल्म आने वाली है, लेकिन मैंने ट्रेलर देखा तो ऐसा लगा कि मैं रो दूँ, मतलब भावुक सा हो गया कि आखिरकार ऐसे ऐसे घटना भी बिहार में हुआ और जब न्याय नहीं मिला तो खुद महिला हथियार उठा ली। इस फ़िल्म में जिस प्रकार से, इस ट्रेलर में जिस प्रकार से दिखाया गया है उसके आ, देखते हुए मैंने इस खबर को पढ़ रहा हूं और आपको आप तक बताने की कोशिश कर रहा हूं। ये शकुंतला नाम सुनकर आप सोचते होंगे ये कौन खूंखार महिला है, ये कौन शकुंतला है। तो मैं आपको बता दूं कि बिहार के मधुबनी जिले के रहने वाली ये शकुंतला महतो है, जिनके साथ उनके रिश्तेदार और ग्रामीणों ने खूब बलात्कार किया। ये एक पीड़िता है और इस फ़िल्म में जो सच्चाई दिखाया गया है, बताया यह जा रहा है कि ये वही सच है। और ये सबसे बड़ा सच इसलिए आप लोग मानेंगे क्योंकि इस फ़िल्म में जो मेन लीड की हुई है ये वही शकुंतला देवी है, ये वही शकुंतला महतो है जो एक पीड़िता है, जिनके साथ लगातार कई दिनों तक बलात्कार किया गया और जब इनको न्याय नहीं मिला तो न्याय पाने के लिए खुद ही अपने हाथ में गन उठा ली। और फिर जो हुआ वो इस पूरी फ़िल्म में दिखाया गया है जो एक शकुंतला महतो पे आधारित है। ये फ़िल्म के बनाने वाले हैं हैदर kazmi, एक सबसे बड़ा डायरेक्टर है, बिहार का एक होनहार बेटा है, जो बेटा ने अपने जहानाबाद में एक फ़िल्म सिटी खोला, उसके बाद जहानाबाद में school, Bihar school of drama जैसे संस्थान खोल दिए और वहां पे बच्चे जो है पढ़ाई लिखाई करके कहीं ना कहीं एक्टिंग लाइफ के अच्छे अच्छे फिल्मों में काम भी करते हैं। अब वही हैदर kazmi ने इस पूरी फ़िल्म का जो है प्रोड्यूस करके और इस फ़िल्म का निर्माण किए और इसमें कई ऐसे बॉलीवुड के नामचीन जैसे अभिमन्यु सिंह, ओमकार दास, ऐसे ऐसे कलाकार जो है इसमें अपना कला दिखाए हैं। और जो शकुंतला देवी का रोल अदा की है वो खुद एक शकुंतला देवी, शकुंतला महतो है, जिन महतो के साथ इस प्रकार की घटना हुई थी। आज से कई साल पहले इस प्रकार की घटना होती रहती थी, जहां पे न्याय नहीं मिलने के कारण शकुंतला महतो खुद गुंडा बन जाती है और फिर गुंडा बनकर कई ऐसे घटना को अंजाम देती है। बताया यह जाता है कि चौवन जो केसेस है वह उनपे है और उसके बावजूद भी कोर्ट को शायद किसी भी प्रकार का एविडेंस नहीं मिला जिसको लेकर कुछ आगे कार्रवाई नहीं हुई। और बताया यह जाता है कि खूंखार जब बनी तो वो अपने खुद एक प्रीता के रूप में थी और न्याय नहीं मिला तब खूंखार बन गई और अपने हाथों में बंदूक उठाकर इस प्रकार की घटना भी जो इस ट्रेलर में दिखाया गया वो हमें लगा। सबसे पहले आपको हम आ, कुछ आ, ट्रेलर के दृश्य को दिखाना चाहेंगे, थोड़ा सा देखिएगा।
यहाँ पे कोई भी अय्यासी के वास्ते बंदूक।
आ, समझ गए होंगे कि ये ट्रेलर का कुछ हिस्सा था जो शकुंतला महतो जो है वो शकुंतला महतो खुद एक्टिंग की हुई है, हमने दिखाया। लेकिन इस तरीके का फ़िल्म को लेकर और इस फ़िल्म में आपने देखा होगा कि बैंडिट क्वीन भी आया था, लेकिन उसमें कोई भी वैसे कलाकार नहीं थे जो कलाकार पे फ़िल्म बनी हो और वो खुद उसमें कलाकार हो। लेकिन ये कैसे फ़िल्म भारत में लॉन्च होने और रिलीज होने जा रही है जिसका नाम बैंडिट शकुंतला है और इसमें शकुंतला महतो जिन पर फ़िल्म बनाई गई है वो खुद इस पे मेन लीड कर रही है। तो ये एक सबसे बड़ी बात अपने आप में है। और इस फ़िल्म को अगर आप देख लेंगे तो आंसू आंखों से टपकने लगेगा और सोचने पे मजबूर हो जाएंगे कि आज से पहले जो शकुंतला महतो के साथ हुआ था वो आखिरकार कैसे शकुंतला महतो बर्दाश्त करके यहां तक फ़िल्म में भी अपना वो सच्चाई दिखा दिए। बाकी क्या राय है, प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। मेरा नाम कैफी है, आप लोग Bihar Wale Kaifi पर मुझे देख रहे थे।